हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं tarsem jatain और लेकर आ गए हैं आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेक्चर, जिसमें आज हम डिस्कस करने वाले हैं बहुत important questions from carbon and its compound chapter. देखिए, ज़्यादातर एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन नहीं होते हैं कार्बन वाले चैप्टर में। पीछे वाले जो चैप्टर हमने डिस्कस किए हैं उनमें ज़्यादा एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, लेकिन आज जो हम क्वेश्चन सीरीज आपके लिए लेकर आए हैं इस चैप्टर में से, उनमें कुछ एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन होंगे और कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो मोस्ट प्रोबेबली आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो बने रहें मेरे साथ एंड तक, ये वीडियो लेक्चर जरूर देखें। और चलिए शुरुआत करते हैं बिना अपना टाइम वेस्ट करे पहले क्वेश्चन से। क्वेश्चन है, how many isomers can you draw for pentane? Pentane के लिए आप कितने आइसोमर्स ड्रॉ कर सकते हो? पेंटेन का फॉर्मूला होता है सी फाइव एच ट्वेल्व, पांच का डबल हो जाएगा दस, दस में दो जोड़ोगे क्या हो जाएगा बारह। तो आइसोमर्स क्या होते हैं? जिनका मोलिकुलर फॉर्मूला सेम होता है बट उनकी जो स्ट्रक्चर है या जिनकी केमिकल प्रॉपर्टीज हैं, सॉरी फिजिकल प्रॉपर्टीज, वो क्या होती हैं? डिफरेंट होती हैं। वो क्या कहलाते हैं? आइसोमर्स कहलाते हैं। केमिकल भी हो सकती है डिफरेंट, फिजिकल प्रॉपर्टी भी डिफरेंट हो सकती है। तो बताइए इसको देखिए, पहला जो इसका आइसोमर बनेगा वो बनेगा ऐसे C H three C H two C H two C H two C H three, मतलब पांचों कार्बन एक लाइन में लगा दीजिए और उसके साथ हाइड्रोजन जोड़ दीजिए। एक बनेगा इस तरह से, ती, तीन, एक कार्बन लगा दीजिए बीच में और चार कार्बन लगा दीजिए इसके चारों तरफ इस तरह से, ठीक है। एक आइसोमर बनेगा इसका कुछ इस तरह से C H three C H C H three then C H two then C H three. तो पेंटेन के हमारे पास टोटल तीन आइसोमर्स बनेंगे, एक जिसमें स्ट्रेट चेन पांच कार्बन सीधे लगा देंगे, एक कार्बन बीच में और चार चारों तरफ लगा देंगे और इस तरह से लगा देंगे। इन तीनों के नाम भी हैं। जो स्ट्रेट लाइन में लाइन में इनको बोला जाता है एन पेंटेन बचे, क्या बोलेंगे? एन पेंटेन, स्ट्रेट लाइन में है जो जो इस तरह से लगे हुए हैं इनको बोला जाता है नियो पेंटेन, नियो पेंटेन बोलेंगे। और जो ऐसे लगे हुए उनको बोला जाएगा आइसोपेंटेन। तो इस तरह से हम तीन आइसोमर बना पाएंगे किसके? पेंटेन के। Next, what will be formula and electron dot structure of cyclopentane? कौन सी स्ट्रक्चर आ गई हमारे पास? साइक्लोपेंटेन। तो आपको मैं सीधा बता दूं, पेंट मतलब पांच कार्बन, साइक्लो का मतलब है ऐसे बंद है वो स्ट्रक्चर, गोल स्ट्रक्चर है, ठीक है। तो पांच कार्बन की गोल स्ट्रक्चर बनाइए तो देखिए C H two C H two C H two C H two C H two, तो इनको जोड़ दो इस तरह से एक दूसरे के साथ ऐसे जोड़ दीजिए।
तो बताइए, एक दो तीन चार पांच कार्बन है, बिल्कुल है, और हर कार्बन की वैलेंसी पूरी करने के लिए चार चार बॉन्ड बनाने पड़ेंगे आपको उसको, तो हाइड्रोजन लग गई है, तो इसको आप ऐसे भी बना सकते हो, दिस इज साइक्लोपेंटेन। क्या कहलाएगा हमारे पास? साइक्लोपेंटेन। पूछा गया इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर भी बनाइए इसकी, तो बताइए पांच कार्बन है ना इसके, तो पांच कार्बन बनाइए, एक दो तीन चार पांच, ठीक। अब कार्बन के वैलेंस में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? चार, क्योंकि छठे नंबर पे आता है तो दो चार, चार इलेक्ट्रॉन वैलेंस में होते हैं, तो इसके चारों तरफ चार डॉट दिखाइए, एक दो तीन, एक दो तीन चार, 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 ठीक है। अब ये और ये बॉन्ड बना लेंगे, यहां बॉन्ड बन जाएगा, यहां बॉन्ड बन जाएगा, यहां बॉन्ड बन जाएगा, यहां बॉन्ड बन जाएगा, क्लियर। अब इसके साथ हाइड्रोजन जुड़ेगी, देखो हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहां, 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 ठीक है ना। देखो दो दो हाइड्रोजन है ना हर कार्बन पे, तो हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहां, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहां, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहां, अगेन हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहां, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहां, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन यहां। तो भैया आपको यहां से तो क्वेश्चन कर रहे हैं तो जल्दी जल्दी करेंगे। यदि आपको डिटेल में इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनानी है तो आप jatainclasses YouTube पे टाइप करें electron dot structure with jatainclasses आप टाइप करें तो आपको वीडियो मिल जाएगी जहां पर डिटेल में कि किस तरह से इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर बनाई जाएगी, तो वो वीडियो आपको मिल जाएगी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ और देखते हैं हमारे पास क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, draw the structure of ethanoic acid, bromopentane, butanone and hexanal. इनकी आपको स्ट्रक्चर ड्रॉ करनी। तो इथ का मतलब होता है बच्चे दो कार्बन, तो दो कार्बन का इथेनोइक एसिड होता है C H three C O O H. Properly इसकी स्ट्रक्चर ओपन करके लिखोगे तो देखो कार्बन पे तीन हाइड्रोजन है तो ये तीनों हाइड्रोजन ऐसे लग जाएंगी, फिर सी डबल बॉन्ड ओ, फिर आ जाएगा ओ और एच, ये आ जाएगा हमारे पास इथेनोइक एसिड। ब्रोमोपेंटेन, पेंटेन मतलब पहले पेंटेन बना दो आप। पेंटेन क्या होता था? C H three C H two C H two C H two C H three था या नहीं था? अभी करा था। अब इसमें कहीं पर भी एक हाइड्रोजन की जगह ब्रोमीन लगा दो उसमें, तो मैं यहां लगा दूं, यहां ब्रोमीन, ठीक है। आप ब्रोमीन यहां भी लगा सकते हैं, यहां भी, यहां भी, यहां भी, कहीं पर भी लगा सकते हैं, ये आपका मन है। मेरा यहां मन करा तो मैंने यहां लगा दिया। तो ये स्ट्रक्चर हो गई है ब्रोमोपेंटेन की। ब्यूटेनोन, ब्यूटेन का मतलब चार कार्बन, तो एक दो तीन, चार। ओन का मतलब कीटोन ग्रुप लगाओगे कहीं ना कहीं बीच में, तो मैं यहाँ लगा दूँ, यह आ गया कीटोन ग्रुप, सीओ को कीटोन ग्रुप बोला जाता है। क्लियर, अच्छी बात है। हेक्सेनल, हेक्स का मतलब होता है छह कार्बन, तो एक, दो, तीन, चार, पाँच और छह, आगे छह कार्बन। अब लास्ट कार्बन को हटाकर उसकी जगह सी एच ओ लगा दो, क्या लगा दोगे, सी एच ओ। तो ये इन सबकी क्या हो जाएगी, स्ट्रक्चर हो जाएगी बच्चे। क्लियर, अच्छी बात है। What are oxidising agents? Oxidising agent क्या होते हैं? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ऐसे केमिकल कंपाउंड होते हैं जो किसी का ऑक्सीडेशन करते हैं। तो मान लीजिए मैं ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हूँ तो मैं आपका क्या कर दूँगा, ऑक्सीडेशन कर दूँगा। तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट वो होते हैं जो किसी दूसरे का ऑक्सीडेशन करते हैं या ऑक्सीडेशन करने में हेल्प करते हैं, they are known as oxidising agent. तो क्योंकि हम carbon and it's compound पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर दो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आपको याद रखने हैं। एक है पोटेशियम परमैंगनेट के एम एन ओ फोर है, दूसरा है potassium dichromate K two C R two O seven. ये दो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आपको याद रखने हैं। Next question, a mixture of oxygen and ethyne is burnt for welding. जो गैस वेल्डिंग है ना, आपने सुना होगा गैस वेल्डिंग, उस गैस वेल्डिंग के लिए क्या बोल रहे हैं ये, ऑक्सीजन और इथाइन। इथाइन होता है बच्चे H C triple bond C H, इसका मिक्सचर यूज किया जाता है वेल्डिंग करने के लिए। तो कहते हैं एयर और इथाइन का यूज क्यों नहीं करते वो, एयर और इथाइन का यूज क्यों नहीं करते, मतलब वो प्योर ऑक्सीजन क्यों लेते हैं वेल्डिंग के लिए। तो पहला काम सुनो, दो रीजन है इसके पीछे। पहला तो ये है, यदि प्योर ऑक्सीजन होगी तो जो इथाइन है वहाँ पर अच्छे से बर्न करेगी बच्चे, जलेगी अच्छे से, और जलेगी अच्छे से तो हीट प्रोड्यूस होगी, हीट मतलब गर्मी, गर्मी प्रोड्यूस होगी तो टेम्परेचर बढ़ जाएगा, टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो वो चीज पिघल जाएगी, जिसको वेल्ड करना है तो आसानी से वेल्डिंग हो जाएगी। बट क्योंकि एयर में दूसरी गैसेस भी होती हैं, लाइक नाइट्रोजन भी होती है, सी ओ टू भी होती है, और गैसेस भी प्रेजेंट होती है, तो वहाँ पर अच्छे से जो बर्निंग रिएक्शन होनी है इथाइन की वो नहीं होगी और बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस नहीं होगी, जिसके कारण प्रॉपर तरीके से वेल्डिंग नहीं होगी। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, why does micelle formed when soap is added to water. पानी में जब हम साबुन डालते हैं तो मिसेल की फॉर्मेशन क्यों होती है? तो उसके लिए आपको थोड़ा सा साबुन के बारे में जानना पड़ेगा। साबुन में बच्चे हमारे पास एक टेल होती है, टेल, और एक होता है हेड। तो इसको बोला जाता है हेड, इसको बोला जाता है टेल।
जो हेड होता है वो वाटर लविंग होता है, मतलब पानी के साथ उसकी अट्रैक्शन होती है, लेकिन जो टेल होती है बच्चे वो वाटर हेटिंग होती है, उसको पानी से नफरत है। वाटर लविंग का मतलब होता है हाइड्रोफिलिक, हाइड्रोफिलिक, और वाटर हेटिंग का मतलब होता है बच्चे हाइड्रोफोबिक, हाइड्रोफोबिक। तो अब क्या होता है, मान लीजिए इस कंटेनर में पानी है आपके पास, ये है पानी। जैसे आप इसमें साबुन डालोगे तो जो टेल है ना वो पानी से दूर जाने की कोशिश करे, भाई मैं पानी मेरे को अच्छा नहीं लगता बिल्कुल भी, मेरे को पानी से दूर जाने दो। तो टेल पानी से दूर जाने के लिए अंदर की तरफ आ जाएगी, भाई मैं पानी से बचकर अंदर की तरफ रहूँगी। इस तरह से साबुन के तो हजारों मॉलिक्यूल डाले होंगे, तो इस तरह से हजारों मॉलिक्यूल की जो टेल है वो अंदर की तरफ चली जाएगी, ठीक है। कहाँ चली जाएगी? अंदर की तरफ, इस तरह से, ठीक है। और जो हेड है वो बाहर आ जाएगा, ये हेड आ जाएगा बच्चे बाहर की तरफ। और जो ये आप स्ट्रक्चर बनी है, आपको ये गोल गोल स्ट्रक्चर दिख रही होगी, ये वाली गोल गोल स्ट्रक्चर, इसी को मिसेल बोलते हैं। तो मिसेल बनने का कारण है साबुन के अंदर हाइड्रोफोबिक और हाइड्रोफिलिक पार्ट्स का होना, यही कारण है कि वहाँ पर मिसेल की फॉर्मेशन होती है। डोंट वरी, आपको ये लग रहा होगा कि सर क्वेश्चंस के आंसर्स प्रॉपरली क्यों नहीं लिखवा रहे हम। हम आपके लिए एक वीडियो लेक्चर अलग से बनाएँगे जहाँ पर आपको ये सिखाया जाएगा कि किसी भी क्वेश्चन का आंसर यदि आपको boards exam में लिखना है, कितने वर्ड्स में लिखा जाएगा, किस तरह से लिखा जाएगा, मतलब राइटिंग स्किल्स पे स्पेसिफिकली हम कोई वीडियो बनाएँगे कि यदि दो नंबर का क्वेश्चन आता है तो कितना लिखना काफी रहेगा, तीन नंबर का आता है तो कितना लिखना काफी रहेगा। इसी तरह से यदि ज्यादा मार्क्स के क्वेश्चन आते हैं तो उनको किस तरह से अटेम्प्ट यानी लिखा किस तरह से जाएगा, वर्डिंग आप अपनी यूज करेंगे उस टाइम पे। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, explain the formation of scum precipitate when hard water is treated with soap. Hard water का मतलब बच्चे खारा पानी। साबुन जब खारे पानी में डालते हैं तो साबुन फट जाती है, जो साबुन फटने के बाद वो सफेद सफेद दाने बनते हैं उन्हीं को स्कम या फिर प्रेसिपिटेट बोला जाता है। तो आपको बताना है वो रिएक्शन जिसके कारण वो प्रेसिपिटेट बनता है। तो पहले तो उसके लिए आपको साबुन का फॉर्मूला याद होना चाहिए। साबुन का फॉर्मूला होता है हमारे पास सी सत्रह एच पैंतीस C O O N A, this is the formula for soap. ठीक है, एक और लिख देता हूँ मैं, सी सत्रह एच पैंतीस C O O N A. अब जो हार्ड वाटर होता है बच्चे, खारा पानी, उसके अंदर सोल्ट प्रेजेंट होते हैं, सोल्ट।
कौन से सोल्ट होते हैं? M G C L two magnesium chloride या फिर कैल्शियम क्लोराइड, ये सोल्ट उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। ये साबुन, ये सोल्ट, ये साबुन, ये सोल्ट। अब यहाँ पर डबल डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन हो जाएगी, ये टूट जाएगा यहाँ से, ये टूट जाएगा यहाँ से, इस पे माइनस, इस पे प्लस, इस पे टू प्लस, इस पे माइनस, ठीक है। तो मैग्नीशियम किसके साथ जुड़ जाएगा? इसके साथ जुड़ जाएगा, देखो इसके साथ। तो जोड़िए सी सत्रह एच पैंतीस सी ओ ओ। अब क्योंकि मैग्नीशियम की वैलेंसी दो है तो इसको ब्रैकेट लगाइए और यहां लिख दीजिए दो, और यहां लगा दीजिए मैग्नीशियम। बच्चे क्या लगा देंगे? मैग्नीशियम। अब NaCl बन जाएगा, प्लस में क्या बन जाएगा? NaCl। तो जो ये जुगाड़ बना ना, ये जुगाड़, यही होता है सकम, इसी को ही बोलते हैं प्रेसिपिटेट। यही होते हैं वो सफेद सफेद रंग के दाने जो आपको साबुन फटने के बाद दिखाई देते हैं। नीचे वाली रिएक्शन में बस मैग्नीशियम की जगह क्या आ जाएगा बच्चे? कैल्शियम आ जाएगा। तो इस तरह से साबुन हार्ड वाटर में मिसेल नहीं बनाएगी, मिसेल नहीं बनाएगी तो वहां पर झाग भी नहीं बनने वाले, और झाग नहीं बनेंगे तो वहां पर दाने दाने बन जाएंगे सफेद सफेद, उनको प्रेसिपिटेट या फिर स्कम बोलते हैं, और साबुन फट जाएगी और कपड़े साफ अच्छे से नहीं होंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what is hydrogenation and its application. Hydrogenation का मतलब क्या है? देखिए क्या होता है, हमारे पास जितने भी कंपाउंड जिनके अंदर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, मान लीजिए इसमें डबल बॉन्ड है C H two double bond C H two, या यहां डबल बॉन्ड प्रेजेंट है C H three C H double bond C H two, या ट्रिपल बॉन्ड भी प्रेजेंट है जैसे C H three C triple bond C H. तो हाइड्रोजिनेशन का मतलब क्या? हाइड्रोजन मतलब इसमें हाइड्रोजन डाल दीजिए, इसमें भी हाइड्रोजन, इसमें भी हाइड्रोजन, और इसमें भी क्या डाल देंगे? हाइड्रोजन, ठीक है। कैटलिस्ट होना चाहिए बच्चे, या तो निकल हो सकता है, या प्लेटिनम हो सकता है, या पैलेडियम हो सकता है, इन तीनों में से कोई भी एक कैटलिस्ट होना चाहिए। तो होगा क्या उससे, देखिए क्या होगा। तो हाइड्रोजनेशन का मतलब है जब अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, अनसैचुरेटेड मतलब जिसमें डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड है, दे रिएक्ट विद हाइड्रोजन, जब वो हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करते हैं in the presence of nickel, platinum and palladium as catalyst. तो कैटलिस्ट कौन होना चाहिए वहां पर? निकल, प्लेटिनम या फिर पैलेडियम। तो वहां पर क्या बन जाते हैं बच्चे? फाइनली सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बन जाते हैं। सैचुरेटेड मतलब जहां पर सिंगल बॉन्ड आएगा। तो देखो अब इसका डबल बॉन्ड तोड़ दो बस, ये लो डबल बॉन्ड तोड़ दिया तो कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड आ गया। इसका भी डबल बॉन्ड तोड़ दो तो carbon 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 single bond आ गया यहां पर। इसका ट्रिपल बॉन्ड तोड़ दो तो कार्बन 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 हर जगह सिंगल बॉन्ड आ गया है। आपका ये काम है। अब क्या काम करना है आपको, इस कार्बन पे कितनी हाइड्रोजन थी? दो, इस पे भी कितनी थी? दो, अब एक हाइड्रोजन यहां जोड़ दो, एक हाइड्रोजन यहां, तो इस कार्बन पे कितनी हाइड्रोजन हो जाएंगी? तीन, यहां भी कितनी हो जाएंगी? तीन। ठीक, कहने का मतलब यह है या तो इथीन था, देखो इथ ईन या इथ एन बन जाएगा, एन। यहां क्या है? मैथ एथ प्रोप ईन है, तो यहां प्रोपेन बन जाएगा बच्चे। यहां प्रोपाइन है तो यहां प्रोपेन बन जाएगा बच्चे। ठीक है, तो अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन जब हाइड्रोजन से रिएक्ट करते हैं निकल प्लेटिनम या पैलेडियम कैटलिस्ट की प्रेजेंस में, तो वहां पर सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन का बनना क्या कहलाता है? हाइड्रोजिनेशन कहलाता है। क्या कहलाएगा? हाइड्रोजिनेशन। क्लियर है? इसका एप्लीकेशन क्या है? इसका एप्लीकेशन है वेजिटेबल ऑयल्स को, वेजिटेबल ऑयल्स को वेजिटेबल घी में कन्वर्ट करना, मतलब जो वनस्पति तेल होते हैं उनसे वनस्पति घी बनाना। डालडा घी नहीं होता, दिसोरी घी जिसको बोलते हैं डालडा, ठीक है, वही इस टाइप की रिएक्शन को बच्चे एडिशन रिएक्शन बोलते हैं। कौन सी बोलते हैं? Addition reaction. एडिशन रिएक्शन के लिए कंडीशन है कि रिएक्टेंट में डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड होना चाहिए। Next, cleansing action of soap, साबुन किस तरह से सफाई का काम करेगी ये हमें देखना है। ठीक है भाई, ये मैं करना ही करवा रहा, इसके लिए जो आई बटन है ना क्लींजिंग एक्शन ऑफ सोप, चार मिनट की वीडियो है तो उस आई बटन पे जाइए जो अभी आपको विजिबल हो रहा है, और क्लींजिंग एक्शन ऑफ सोप देखिए बिल्कुल आराम से। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भाई बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब स्टार लगा लो आपको जितने स्टार। और भाई इस चैप्टर में से cbse घुमाकर क्वेश्चन पूछेगी तो आपसे इस तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा जो अभी मैंने बोर्ड पे लिखा है। ठीक है, अ कंपाउंड एक्स, कोई कंपाउंड एक्स है तो लिख लेते हैं हमारे पास क्या है, compound X is formed by reaction of carboxylic acid. Carboxylic acid कौन है? C two H four O two, ये कार्बोक्सिलिक एसिड का फॉर्मूला दे रखा है। एंड एन अल्कोहल, और इसकी रिएक्शन किसके साथ होती है? अल्कोहल के साथ, तब जाकर ये एक्स बनता है। सुनो ना, जो कंपाउंड एक्स है वो बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड, ये है हमारे पास, इसकी रिएक्शन किसके साथ होती है? अल्कोहल के साथ, अल्कोहल के साथ। In the presence of H two S O four, H two S O four यहां पर कैटलिस्ट का काम करेगा। ठीक है, द अल्कोहल जो यहां पर ये जो अल्कोहल है, यहां पर ये जो अल्कोहल है, इस अल्कोहल का ऑक्सीडेशन होने पर किसके साथ ऑक्सीडेशन होता है? फिर के एम एन ओ फोर के साथ, गिव्स सेम कार्बोक्सिलिक एसिड। यहां जो कार्बोक्सिलिक एसिड मिलेगा, हमेशा याद रखिए अल्कोहल का ऑक्सीडेशन जब होता है तो कार्बोक्सिलिक एसिड बनते हैं। ठीक, तो यहां पर जो कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है ना वो सेम है, सेम मतलब ये वाला C two H four O two. Clear? तो अब कहानी क्लियर करते हैं इस चीज को। जब अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड बनते हैं तो जो प्रोडक्ट वहां पर बनता है उनके मिलने से वो होता है बच्चे एस्टर।
क्या होता है? एस्टर। तो इसका मतलब ये जो पहले वाली रिएक्शन है ये कौन सी है? एस्टरीफिकेशन। कौन सी रिएक्शन है बच्चे? एस्टरीफिकेशन रिएक्शन है। भाई ये carbon and it's compound वाला चैप्टर हमने बिल्कुल डिटेल में करवा रखा है, तो आप YouTube पे JATAIN classes टाइप करिए और carbon and it's compound का डिटेल्ड चैप्टर देखिए, या फिर वन शॉट रिवीजन भी आप इसका देख सकते हैं। चलिए मैं आपके लिए यहाँ पर जो आई बटन है मैं वो प्रोवाइड करवा रहा हूं, जो जाइए इस आई बटन पर carbon and it's compound का पूरा चैप्टर देखिए, जिसमें आपको डिटेल में ये एस्ट्रीफिकेशन वगैरह रिएक्शंस करवाई जाएंगी। क्लियर? तो चलिए भाई, यहां पर बन रहा है ये एस्टर। अब हमें ये तो पता, चलो ये तो दो कार्बन का ओइक एसिड है, दो कार्बन का ओइक एसिड कौन सा होता है? Ethanoic acid. सर दो कार्बन का कैसे, हमें भी बताना। देखो इसका फॉर्मूला खुद दे रखा है सी टू, तो एक कार्बन ही एक कार्बन ही है, तो ये तो इथेनोइक एसिड है। अब सर अल्कोहल कौन सी है ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलेगा बच्चे इस पार्ट से। कहते हैं अल्कोहल का ऑक्सीडेशन होने के बाद आपको सेम कार्बोक्सिलिक एसिड बनता है, इसका मतलब यहां पर क्या मिल रहा है आपको? इथेनोइक एसिड मिल रहा है आफ्टर ऑक्सीडेशन विद KMnO4। तो ध्यान से देखो यहां कौन है? इथेन ओइक एसिड, तो यहां कौन होगी? इथेनॉल। देखो इथेनॉल है तो इथेनोइक एसिड बनेगा, प्रोपेनॉल है तो प्रोपेनोइक एसिड बनेगा, ब्यूटेनॉल है तो ब्यूटेनोइक एसिड बनेगा। तो यदि यहां पर इथेनोइक एसिड है तो यहां पर कौन होगी बच्चे? इथेनॉल होगी। क्या होगी? इथेनॉल। फॉर्मूले आपको ध्यान होने चाहिए। तो पता चल गया अल्कोहल है इथेनॉल, कार्बोक्सिलिक एसिड है इथेनोइक एसिड। तो अब अल्कोहल की जगह इथेनॉल पुट कर दो बच्चे, यहां पर पुट कर दीजिए इथेनॉल, कर दिया। अब एसिड की प्रेजेंस में देखो H प्लस की एसिड की प्रेजेंस में ये X बनाएगा एस्टर, तो इन दोनों को जोड़कर एस्टर कैसे बनाओगे आप? एस्टर। तो ध्यान से रट लीजिए, इस बात को याद कर लीजिए। देखो कैसे करना है आपको, आपको क्या करना है बच्चे, कार्बोक्सिलिक एसिड में से OH पकड़ोगे आप, OH, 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 और अल्कोहल की पकड़ोगे H, तो इनको तो गायब कर दो यहां से, कार्बोक्सिलिक एसिड की OH और अल्कोहल की H को गायब कर दो। एक बार नीचे कर दूं मैं गायब, CH3CO, देखो OH गायब हो गया, CH3CH2, CH3CH2O, O हो गया। इसकी OH गायब कर दी, इसकी H गायब कर दी। अब इन दोनों को जोड़ दो, लेकिन ऐसे नहीं जोड़ोगे ना। देखो ये तो यहां से टूटा तो ये तो यहां से जुड़ेगा, ये कहां से टूटा यहां से, तो ये यहां से जुड़ेगा। इसको पलटो और इसके साथ जोड़ दो, तो कैसे जोड़ोगे? देखो CH3CO CO, फिर कौन आ जाएगा? O, O, फिर आ जाएगा CH2 CH3, CH2 CH3, तो ये वाला एस्टर बनेगा। ठीक है, देख लीजिए ध्यान से किस तरह से एस्टर हमने बनाया है।
चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How is ethene prepared from ethanol? Ethanol से इथीन कैसे बनाओगे आप? तो इथेनॉल होती है बच्चे हमारे पास C H three C H two O H, ठीक है। इसका क्या बनाना है हमें? इथीन। तो इथीन होती है C H two double bond C H two. अब इसमें और इसमें फर्क देखिए क्या है। इसमें कितनी हाइड्रोजन है टोटल? तीन और दो पांच और एक छह, लेकिन यहाँ कितनी हाइड्रोजन है? चार। इसका मतलब कितनी हाइड्रोजन बाहर हो गई है? दो। यहाँ ऑक्सीजन है लेकिन यहाँ ऑक्सीजन नहीं है, तो इसका मतलब एक ऑक्सीजन भी बाहर हो गई। तो इसका मतलब यहाँ से कौन बाहर हो गया? पानी बाहर हो गया है, ठीक। तो इथेनॉल से यदि आपको इथीन बनानी है तो पानी को बाहर करना पड़ेगा, और पानी का बाहर होना क्या कहलाता है बच्चे? डिहाइड्रेशन। क्या कहलाता है? डिहाइड्रेशन। तो यहां पर कोई आपको डिहाइड्रेटिंग एजेंट डालना पड़ेगा और वो होता है बच्चे कंसंट्रेटेड H two S O four. तो जैसे ही आप इथेनॉल में कंसंट्रेटेड H two S O four डालते हो तो वहां पर आपको इथीन मिल जाएगी और पानी मिल जाएगा। तो ये रिएक्शन है, आपको याद रखनी है, इंपॉर्टेंट है। <clears throat> Intake of small quantity of methanol can be lethal. कहते हैं कि मिथेनॉल क्या होती है बच्चे? मिथेनॉल होती है सी एच थ्री ओ एच, ये होती है मिथेनॉल। कहते हैं कि थोड़ी सी अमाउंट में भी आपने यदि मिथेनॉल पी ली है, ठीक, तो वो लीदल हो सकती है, मतलब जानलेवा हो सकती है, आपको बीमार, बहुत बीमार कर देगी। तो क्यों? क्योंकि पहली बात तो ये जो मिथेनॉल होती है वो पॉइजनस अल्कोहल होती है। क्या होती है बच्चे? Poisonous alcohol. जब ये हमारी बॉडी में जाती है तो मिथेनॉल का ऑक्सीडेशन होने के बाद ये मिथेनल में कन्वर्ट हो जाती है। किसमें कन्वर्ट हो जाती है? मिथेनल में। और मिथेनल हमारे लिए हानिकारक होता है, ये आपको अंधा कर सकता है। जो ऑप्टिक नर्व्स हैं, आंखों की जो नर्व्स होती हैं, ठीक है, उनको खराब कर देगा और आप क्या हो जाएंगे? अंधे हो जाएंगे। और यदि आपने इसका इलाज नहीं किया, मतलब <clears throat> आपने इसके लिए प्रिकॉशंस नहीं ली, तो धीरे धीरे आपकी डेथ हो सकती है। Why carbon has versatile nature? Carbon का वर्सेटाइल नेचर क्यों, मतलब इतने सारे कंपाउंड क्यों मिलते हैं कार्बन के? तो कार्बन में दो प्रॉपर्टीज हैं, खास बात है। पहली है टेट्रावेलेंसी। कार्बन की वैलेंसी बच्चे कितनी होती है? चार। और सेकंड इसकी प्रॉपर्टी है कैटेनेशन। कैटेनेशन का मतलब है अपने आप से ही जुड़कर लंबी लंबी चेन बना लेना। तो कार्बन अपने आप से ही जुड़कर लंबी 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 चेन बना लेता है, ये कैटेनेशन है। टेट्रावेलेंसी का मतलब चार ये बॉन्ड बना लेता है आसानी से, जिसके कारण इसके इतने सारा वर्सेटाइल नेचर है। Next, a gas is evolved when sodium reacts with ethanol. आपको रिएक्शन लिखनी है क्या? एक गैस निकलती है जब सोडियम रिएक्ट करता है इथेनॉल के साथ, तो बच्चे इथेनॉल का फॉर्मूला होता है C H three C H two O H, और इसकी रिएक्शन किससे करवाएंगे हम? सोडियम से। तो बताइए कौन सी गैस निकलेगी? देखिए सोडियम यहां से आएगा, हाइड्रोजन को धक्का मारेगा, तो क्या बन जाएगा बच्चे? C H three C H two O N A बन जाएगा, ठीक है। और यहां से जो हाइड्रोजन गैस आपको दिख रही है ये बाहर भाग जाएगी, तो कौन सी गैस बाहर भागेगी? Hydrogen gas. नेक्स्ट रिएक्शन को देखिए, रिएक्टेंट भी लिख करके प्रोडक्ट भी, रिएक्टेंट भी है, प्रोडक्ट भी है, रिएक्टेंट भी है, प्रोडक्ट भी है। पूछा क्या है? पूछा है कि जो एरो के ऊपर जुगाड़ लिखा हुआ है, ये जुगाड़, इसका क्या रोल है इन सभी रिएक्शन में? तो यहां बच्चे निकल का क्या रोल है? देखो यहां पर डबल बॉन्ड को सिंगल बॉन्ड बना रहा है, तो निकल यहां पर कैटलिस्ट का काम कर रहा है। तो निकल का रोल क्या है? कैटलिस्ट। कैटलिस्ट क्या होते हैं? जो किसी रिएक्शन को स्टार्ट करवा देते हैं या स्पीड अप कर देते हैं किसी रिएक्शन को, वो क्या कहलाते हैं? कैटलिस्ट कहलाते हैं। तो निकल का रोल है यहां पर कैटलिस्ट का। क्लियर है? हाँ जी। कंसंट्रेटेड H2SO4 का यहां पर क्या रोल है? यहां पर एस्टर बन रहा है, तो ये एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन है, तो इसका भी रोल किस, किसका बच्चे? कैटलिस्ट का। ये भी किसका काम करेगा? कैटलिस्ट का काम करेगा, ठीक है। KMnO4, देखो इथेनॉल का इथेनोइक एसिड बना रहा है KMnO4, तो यहां KMnO4 किसका काम कर रहा है बच्चे? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का काम कर रहा है कौन? KMnO4। यहां पर कंसंट्रेटेड H2SO4 किसका काम कर रहा है? प्लस में पानी नहीं लिखा भाई मैंने, प्लस में पानी नहीं लिखा। तो कंसंट्रेटेड H2SO4 किसका काम कर रहा है यहां पर? देखो इसने कंसंट्रेटेड H2SO4 ने इसमें से पानी को बाहर निकाल दिया, देखो ऊपर करवाया था ना पानी को, तो जो पानी को बाहर कर देता है उसको डिहाइड्रेटिंग एजेंट बोलते हैं। तो यहां पर H2SO4 किसका काम कर रहा है बच्चे? डिहाइड्रेटिंग एजेंट का काम कर रहा है। और इस तरह से आपसे घुमा फिरा कर क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। भाई क्या बताएं भाई, मतलब जहर क्वेश्चन है ये, तो जहर हो गया है, ठीक है। तो पी लीजिए इस जहर का घूंट थोड़ा सा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट भाई, क्या ही कहें, इस क्वेश्चन ने तो सारी रिएक्शंस उठा ली हैं इस चैप्टर की जो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखते हैं, एक कंपाउंड सी है बच्चे, कंपाउंड क्या है? सी, जिसका फॉर्मूला है C two H four O two. Formula इसका C two H four O two. हम नहीं जानते ये सी कौन है कौन नहीं है। ये रिएक्ट करता है बच्चे सोडियम के साथ टू फॉर्म कंपाउंड आर, और ये क्या बना लेता है यहां पर? कंपाउंड आर बना लेता है, ठीक है। क्या बना लेगा? Compound R. And evolves a gas, और यहां पर एक गैस निकालता है, गैस, जो गैस जलती है पॉप साउंड के साथ। ये गैस किसके साथ जलती है बच्चे? पॉप साउंड के साथ जलती है। आगे बढ़ते हैं, कंपाउंड सी, यही कंपाउंड सी ऑन रिएक्टिंग विद अल्कोहल, ये किससे रिएक्ट करता है बच्चे? अल्कोहल ए से रिएक्ट करता है, तो ये ए से रिएक्ट करता है और ए कौन है? अल्कोहल है, ठीक। Forms a sweet smelling compound S, यहां पर एक कंपाउंड एस बन जाता है जिसका फॉर्मूला है C three H six O two और ये स्वीट स्मेलिंग है। एस कैसा है? स्वीट स्मेलिंग है हमारे पास, ठीक है। On addition NaOH to C, C में जब आप NaOH डालते हो, C में क्या डालते हो बच्चे? NaOH, ठीक है। इट ऑल्सो गिव्स आर, ये क्या देता है आपको? आर देता है, मतलब ये वाला आर मिल जाता है यहां पर, और प्लस में मिल जाता है पानी, क्या मिल जाता है? पानी, ठीक। S on treatment with NaOH, S कहाँ है? देखो ये रहा, ये रहा S, S, S में जब हम NaOH डालते हैं, NaOH डालते हैं, it gives back R and A, ये हमें क्या दे देता है? आर दे देता है और क्या दे देता है? ए। तो आपको C कौन है, आर कौन है, ए कौन है और S कौन है, ये सारे पहचानने हैं। तो भी मैं यहाँ पर थोड़ा सा एक मिनट वेट कर रहा हूँ, आप स्टेटमेंट को ध्यान से समझिए, कौन सी रिएक्शन होगी, क्या हो सकता है, क्या नहीं हो सकता है। Let us know, try to understand the concept, क्या पूछा गया है, किस तरह से होगा ये क्वेश्चन सोल्व। सोचिए सोचिए सोचिए, यस यस यस, ठीक है, सोचिए भाई, सोचिए सोचिए सोचिए। तो चलिए करते हैं। पहले तो ये देखो, ये C जो है, C, इसमें दो ऑक्सीजन है, दो ऑक्सीजन है, तो ये क्या हो सकता है या क्या नहीं हो सकता हमें तो नहीं पता। यहां पर जो गैस निकल रही है वो पॉप साउंड के साथ निकल रही है, तो पॉप साउंड के साथ कौन सी गैस निकलती है बच्चा? हमेशा हाइड्रोजन गैस। क्या निकलती है? Hydrogen gas. और हाइड्रोजन गैस कब निकलती है? जब ये कंपाउंड सोडियम के साथ रिएक्ट करता है। तो बताओ सोडियम किसके साथ रिएक्शन करने से हाइड्रोजन गैस बनाता था? याद करो, या तो कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ या फिर अल्कोहल के साथ। लेकिन अल्कोहल में तो एक ऑक्सीजन होती है, यहां तो दो ऑक्सीजन दे रखी इसके फार्मूले में, देखो कितनी ऑक्सीजन दे रखी, दो। तो इसका मतलब बताइए कार्बोक्सिलिक एसिड है या नहीं है? यस और नो? हाँ जी है। तो यहां पर सी कौन है बच्चे? दो कार्बन का कार्बोक्सिलिक एसिड, इसका मतलब ये इथेनोइक एसिड है, और इथेनोइक एसिड के साथ सोडियम रिएक्ट करता है, तो सोडियम क्या करेगा, इस हाइड्रोजन को धक्का मारेगा और बन जाएगा यहाँ पर C H three C O O N A, और कौन सी गैस निकल जाएगी? H two. तो ये है आर बच्चे, क्या है? आर, और ये क्या है बच्चे? C है। तो C और आर का तो पता चल गया। नेक्स्ट एक्शन पे जो C है वो अल्कोहल के साथ रिएक्शन करता है। C किसके साथ रिएक्शन करता है? अल्कोहल के साथ। तो C का फॉर्मूला लिख दूं यहां पर, C कौन है? C H three C O O H. अभी हमें अल्कोहल का फॉर्मूला नहीं पता है, ये कौन सी अल्कोहल है, मिथेनॉल है, इथेनॉल है, प्रोपेनॉल, ब्यूटेनॉल, पेंटेनॉल, क्या है।
अब जब ये इसके साथ रिएक्शन करता है तो एक स्वीट स्मेलिंग एजेंट बनता है बच्चे। क्या बनता है? स्वीट स्मेलिंग एजेंट। मैं यहाँ पर नीचे लिख रहा हूं भाई इसको मैं, ये कौन था बच्चे? आर। तो आर की जगह क्या आ गया है? C H three C O O H. ये अल्कोहल के साथ रिएक्शन करता है। तो स्वीट स्मेलिंग एजेंट कौन से होते हैं बच्चे? एस्टर होते हैं। क्या होते हैं? एस्टर। तो यहां पर ये पक्का एस्टर बनेगा। अब थोड़ा सा यदि आप दिमाग लगाएंगे, थोड़ा सा लगाना है, ज्यादा नहीं, दिमाग को इतना कष्ट नहीं देना है आपको। इस कार्बोक्सिलिक एसिड में कितने कार्बन है बच्चे? तीन। लेकिन इस एस्टर में, सॉरी, यहां कितने कार्बन है? दो, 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 दो। और इस एस्टर में कितने कार्बन है? तीन, तीन। तो बताओ यहां तो दो कार्बन, यहां तीन कार्बन, तो एक कार्बन कहां से आया होगा? वो अल्कोहल से आया होगा। तो इसका मतलब इस अल्कोहल में कितने कार्बन है? एक। और एक कार्बन की अल्कोहल कौन होती है बच्चे? मिथेनॉल होती है। क्या होती है? मिथेनॉल। तो इसके और इसके मिलने से ये एस बनेगा। अब इसकी स्ट्रक्चर निकालो, कैसे निकालोगे? कार्बोक्सिलिक एसिड की OH और मिथेनॉल की H, इन दोनों को मिला दो, गायब। अब जोड़ो C H three C O, देखो C H three C O और O C H three, O C H three, ठीक है, और प्लस में बनेगा बच्चे पानी, पानी। तो इसका मतलब हमारे पास S कौन है? S है ये, ठीक है, और A कौन है? A है ये, और R को तो हम पता कर ही चुके हैं। अब इसका फॉर्मूला मैच करो इसके साथ, हो रहा नहीं हो रहा। कार्बन तीन, एक दो तीन, बिल्कुल। हाइड्रोजन छः, तीन और तीन छः, ऑक्सीजन दो, ऑक्सीजन दो, आ गया। हाँ जी सर बिल्कुल आ गया, तो क्लियर हो रहा है सर। अब आगे चलते हैं। जो C है बच्चे, C देखो कौन है भाई, C है, C ये रहा, ठीक है। <clears throat> C कौन है? ये रहा, ठीक है। हमें कुछ गड़बड़ तो नहीं करी, देखना एक बार। Compound C on reacting with alcohol, यहां पर आर नहीं भाई, यहां पर सी आएगा, ठीक, क्या आएगा यहां पर? सी आएगा, ठीक है, गलती हो गई थी थोड़ी सी, आर नहीं आएगा, यहां पर सी आएगा, ठीक है। अब ये सी एन एच के साथ रिएक्शन करता है। सी कौन है बच्चे? Carboxylic acid, C H three C O O H. ये किसके साथ रिएक्शन करता है? एन ए ओ एच के साथ। तो क्या बना लेता है ये? आर बना लेता है। बोलो यहां से एच, यहां से ओ एच, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है ना, ये एसिड ये बेस, तो यहाँ एन लग जाएगा, तो आर बनना चाहिए हमारे पास C H three C O O N A. बताओ पीछे आर आया नहीं आया? आर आया, देखो ये रहा C H three C O N A आ गया, और प्लस में एच और ओ एच क्या बन जाएगा? पानी बन जाएगा। क्लियर है? तो ये रिएक्शन थी ऊपर वाली, तो एसिड की रिएक्शन मेटल के साथ, ये रिएक्शन है अल्कोहल की रिएक्शन एसिड के साथ, तो एस्ट्रिफिकेशन रिएक्शन, और ये रिएक्शन है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। अब आगे चलते हैं। जो S है बच्चे, S, S तो ये है मेरे पास, तो S है C H three C O O C H three, ये किसके साथ रिएक्शन करता है? एन ए ओ एच के साथ। तो आपको क्या मिल जाएगा? आर और ए। बताओ ए कौन था? ए तो थी alcohol, C H three O H. तो देखो ना इसको तोड़ो, हम्म, इसको यहां से तोड़ोगे, देखो यहां से तोड़ो, सी एच थ्री तो किसको ले जाएगा बच्चे, सी एच थ्री तो ले जाएगा ओ एच को, तो ए तो बन गया मीथेनॉल। क्या बन गया है? मीथेनॉल। और इस ओ ओ सी सी एच थ्री के साथ कौन लग जाएगा इसका? एन ए, तो C H three C O O के साथ लग जाएगा एन ए, और ये बन गया बच्चे आर। क्या बन गया है? आर। क्लियर है? इस रिएक्शन को बोला जाता है डीएस्ट्रीफिकेशन रिएक्शन, जहां एस्टर टूटता है। देखो क्या होता है, एस्टर टूटता है तो डीएस्ट्रीफिकेशन, या आपकी बुक में इस रिएक्शन को स्पोनिफिकेशन के नाम से भी दे रखा होगा, स्पोनिफिकेशन के नाम से। और देखिए कितना अच्छा क्वेश्चन था और कितने आराम से हम इसको टैकल कर पाए हैं। आई होप आपको क्लियर है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास क्या है। आपको इन चारों रिएक्शन के प्रोडक्ट बताने हैं बच्चे, क्या बनेंगे प्रोडक्ट। पहले में देखिए मीथेन है बच्चे, ऑक्सीजन एक्सेस में डाल रखी, मतलब मीथेन ऑक्सीजन में जलेगी। जलने की जब भी कोई हाइड्रोकार्बन जलता है और एक्सेस मतलब ऑक्सीजन की सप्लाई वहां पर पूरी है, थोड़ी नहीं है ऑक्सीजन, फुल ऑक्सीजन है, तो हमेशा सी ओ टू बनेगी और पानी बनेगा, ठीक है। लेकिन यदि यहां पर एक्सेस की जगह लिमिट लिख देते बच्चे, मतलब ऑक्सीजन की अमाउंट कम है, तो वहां पर कार्बन मोनोऑक्साइड बनती और पानी बनता, याद रख लेना। इस रिएक्शन को देखिए बच्चे, यहाँ पर H प्लस ये लिखना भूल गए हैं, H प्लस। देखो इस रिएक्शन में क्या है, यह इथेनोइक एसिड और यह इथेनॉल। तो बताओ इथेनॉल और इथेनोइक एसिड मिलते हैं तो क्या बनता है? एस्टर। तो यहाँ एस्टर बनेगा। एस्टर कैसे बनाना है आपको? इथेनोइक एसिड का OH और अल्कोहल का H को बाहर कर दो तो वो बन गया है पानी, हो गया है बाहर, और इनको जोड़ दो C H three C O, C H three C O, O C two H five, O C two H five, ठीक है, ये एस्टर बन जाएगा। Next concentrated H two S O four डाल रखा अल्कोहल में, बताइए क्या काम था कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर का? डिहाइड्रेटिंग एजेंट था ना, है ना, तो इसका मतलब ये भी पानी को बाहर करेगा। अब OH यहां से, इसका मतलब एक H यहां से गई है तो यहां से पानी को माइनस करो, इसमें से पानी माइनस करो तो बोलो यहां सी एच टू बच जाएगा, सी एच टू, यहां पर भी सी एच टू बच जाएगा, सी एच टू आ जाएगा डबल बॉन्ड, ठीक है, इथीन बनेगी बच्चे, इथीन, ठीक है। अब ये देखिए ये तो एस्टर है और एस्टर में NaOH डाल रखा है तो डीएस्ट्रिफिकेशन हो जाएगी, डीएस्ट्रिफिकेशन मतलब एस्टर टूट जाएगा। तो एस्टर को तोड़ोगे तो कैसे तोड़ोगे आप ध्यान से देख लीजिए, यहां से तोड़ा जाएगा बच्चे इसको, यहां से, ठीक। जो ये वाला पार्ट है इसके साथ लगाओगे OH, इसके साथ लगाओगे OH और Na लगेगा बच्चे इस वाले पार्ट के साथ, तो बन जाएगा C H three C H two C O O के साथ Na, Na, और C H three C H two के साथ लग जाएगा O H, C H three C H two के साथ लग जाएगा ओ एच। ये रिएक्शन है स्पोनिफिकेशन, ये है डिहाइड्रेशन रिएक्शन, ये है बच्चे एस्ट्रिफिकेशन, और ये बच्चे कंबसन की रिएक्शन, कंबसन जलना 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 जलना, ठीक है, जेलसी नहीं जलना।
How will you convert propanol to propanoic acid? Propanol क्या होता है बच्चे? प्रोपेनॉल होता है C H three C H two C H two O H, this is propanol. इसे क्या बनाना है? प्रोपेनोइक एसिड। प्रोपेनोइक एसिड होता है बच्चे C H three C H two C O O H. Clear है? तो बोलो इसको इसमें कन्वर्ट करने के लिए क्या डालना पड़ेगा? एरो पे क्या लिखना पड़ेगा? बोलो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लिखना पड़ेगा, नहीं पड़ेगा? क्यों? क्योंकि यहाँ तो एक ऑक्सीजन और यहाँ कितने ऑक्सीजन है? दो, तो ऑक्सीजन देने वाला एजेंट लिखना पड़ेगा, तो के एम एन ओ फोर लिख दो, बस आ गया आंसर, हो गया सो, बस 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 बस, इससे ज्यादा नहीं, हो गया हो गया हो गया, ठीक है। इस क्वेश्चन में बढ़ते हैं। An organic compound A on heating with concentrated H two S O four, इसको कंसंट्रेटेड H two S O four के साथ हीट किया गया, किसको? ए को। फॉर्म्स बी, ये क्या बना लेता है बच्चे? बी बना लेता है। B on addition of H two, इस बी में कौन सी गैस डाली जाती है बच्चे? एच टू। थोड़ा सा नीचे लिख देता हूं मैं, बी में कौन सी गैस डाली जाती है बच्चे? एच टू, ठीक है। In presence of nickel catalyst, nickel catalyst it forms C, ये क्या बना लेता है? सी बना लेता है। सी ऑन कंबसन, जब सी का बच्चे कंबसन होता है, मतलब ये ऑक्सीजन से रिएक्ट करता है, तो सी ओ टू बनती है। क्या बनती है? सी ओ टू, और प्लस बनता है पानी। क्या बनता है? पानी। आपको A B C find out करने हैं। सोचिए भाई, सोचिए, बताओ। कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डाल रखा है और बी बन रहा है, तो बोलो अभी अभी तो डाला था कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर, कहाँ डाला था, कहाँ डाला था, हम्म, कहाँ गया? ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, ये रहा, है ना, ये ठीक ठीक sir. Concentrated H two S O four तो एस्ट्रिफिकेशन में भी डालते हैं, तो आपको कैसे पता ये है? क्योंकि ये तो सिंगल प्रोडक्ट ए है ना, लेकिन इस एस्ट्रिफिकेशन में तो दो बंदे होते हैं शुरू में, तो इसका मतलब ये ए कौन है बच्चे? इथेनॉल है, ठीक है। और बी कौन है बच्चे? इसमें कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर डालोगे तो यहाँ से पानी हो जाएगा बाहर, तो बी है C H two double bond C H two और प्लस में आ जाएगा पानी। अब बी को यहाँ लिख दो, क्या आ जाएगा? C H two double bond C H two. अब इसमें एच टू डालोगे तो एक हाइड्रोजन यहाँ लग जाएगी, एक हाइड्रोजन यहाँ, तो बन जाएगा बच्चे C H three single bond C H three. Clear? अब C H three C H three को यहाँ लिख दीजिए, C H three single bond C H three, और जब वो जलेगा तो क्या बनेगी? सी ओ टू और पानी बनेगा। क्या बनेगा बच्चे? सी ओ टू और पानी बनेगा, ठीक है। तो भाई एक रिएक्शन और रह गई है इस चैप्टर में जो अभी तक किसी भी क्वेश्चन में नहीं आई है, और उसको मैं करवा देता हूं आपको, वो कौन सी रिएक्शन है, और वो है बच्चे सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन। कौन सी है? सब्स्टिट्यूशन। सब्स्टिट्यूशन में क्या होता है, आपके पास मान लीजिए मीथेन है, इसमें आप क्लोरीन डालोगे सनलाइट के साथ बच्चे, किसके साथ है? सनलाइट के साथ। तो करना क्या है आपको, देखिए यहां से एक हाइड्रोजन हटा दो, तो यहाँ हाइड्रोजन रह गई है तीन, कितनी रह गई बच्चे? तीन, और उस हाइड्रोजन की जगह क्लोरीन लगा दो, तो लगा दी क्लोरीन, और प्लस में क्या रिलीज हो जाएगा? देखो एक क्लोरीन और एक हाइड्रोजन यहाँ से, तो एच सी एल। ये सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन है, हाइड्रोजन हटाकर क्लोरीन लगाना, हाइड्रोजन हटाकर क्लोरीन लगाना, हाइड्रोजन हटाकर क्लोरीन लगाना, हाइड्रोजन हटाकर क्लोरीन लगाना सब्स्टिट्यूशन है।
ये भी तो सब्सटीट्यूशन है, ये लो दो कार्बन ले लिए, इसमें क्या डाल दोगे, सी एल टू सनलाइट, तो क्या हो जाएगा, एच हटकर सी एल लग जाएगा, बस C H three C H two C L और प्लस में निकल जाएगा एच सी एल। ये क्या है, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन। और यहाँ पर carbon and it's compound के जो बहुत Important Questions थे वो कंप्लीट होते हैं। आई होप आपको ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा है। कैसा लगा है कमेंट में हमें ज़रूर बताएं और बताएं ज़रूर, इस चीज़ के लिए आप ज़रूर सजेशन दें हम कि इसके बाद अब आपके जो एग्जाम्स नज़दीक आ रहे हैं, बहुत नज़दीक आ रहे हैं, तो हम कौन सी सीरीज आपके लिए शुरू करें। तो आपका मोस्ट वेलकम है। If you have any suggestion कि सर हमें असर्शन रीजन करवा दो, chapter wise assertion reason questions करवा दो, स्टडी भी केस स्टडी के क्वेश्चन करवा दो, या मॉडल टेस्ट पेपर हमें सोल्व करवा दो बारी बारी केमिस्ट्री का पोर्शन या ठीक है, तो जो भी सजेशन है आपको आपका इसके रिगार्डिंग, तो गो टू कमेंट और हमें ज़रूर बताएं। वीडियो लेक्चर कैसा लगा ये भी हमें ज़रूर बताएं। ऐसे ही और amazing videos के लिए रेगुलरली विजिट करें JATAIN classes को and share the video to your friends ताकि मैक्सिमम स्टूडेंट्स इन वीडियो लेक्चर का बेनिफिट ले सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में।